नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका नियूज वा निजिया देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ मैंनिश शर्मा बुलिटिन की शुरुआर बड़ी और एहम खबरों के साथ जापर सबसे पहले खबर दिल्ली से थोड़ी देर में जेपी नड़ा से सियम त्रिवेंदर सिंग रावत की मुलाकात होनी है और सियम त्रिवेंदर की मुलाकात से पहले दो आने नेताओं से भी मिलेंगे बीजेपी अध्याक्षा बीसी खंजूरी और रमेश पोक्रियाल निशंक से भी मुलाकात करेंगे बीज थोड़ी देर में J.P. सांसाद अर्चय भट और दुश्यंत गातम से भी मिल सकते हैं J.P. नड़ा तो थोड़ी देर में जेपि नड़ा से सीम त्रिवेंदर सिंग रावत की मुलाकात होने वाली हैं और सियम त्रिवेंद्र सिंग रावत की मुलाकात से पहले दो आने नेताओं के साथ भी बैठा कर सकते हैं विचार विमर्ष कर सकते हैं जेपी नड़ा और वीजेपी सांसद अजय भाट और दुश्यंत गौतम से भी मिल सकते हैं जेपी नड़ा तो दिलनी से खबर जहाँ प और इसके बाद बीजेपी सांसद अजय भाट और दुश्यंत गौतम से भी मुलाकात कर सकते हैं जेपी नड़ा तो दो आने नेताओं से भी जेपी नड़ा मिल सकते हैं बीजेपी अध्याक्षा मिल सकते हैं मुलाकात का दौर उनका जारी है जहां पर वो त्रिवेंद्र स सिंग रावत से मिलने के लिए पहुंचेंगे थोड़ी देर में जेपी नडडा यानि बीजेपी अध्याक्ष जेपी नडडा की मुलाकात सीम त्रिवेंद्र सिंग रावत से होनी है और ब्रुजेश श्रिवास्तव जादा जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ गए हैं ब्रुजेश जानकारी चाहूंगी कि इसको लेकर क्या कुछ अपडेट है थोड़ी देर में मुलाकात होने वाली है जेपी नडडा की और स्रियम त्रिवेंद्र सिंग रावत की देखिए सबसे बड़ी बात ये है कि उत्राखंड की राजनीत में इस वक्त भूचाल है उत्राखंड की राजनीत में इस वक्त उठापटक का दोर जा रही है और सबसे बड़ी बात ये है कि जिस तरीके की नेत्रत परिवर्तन की अठकले लग रही है यूं तो इन अठकल को उत्राखन के सभी वीजेपी नेता एक सुर से खारिज कर रहे हैं उनका साफता और पर कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है पार्टी के अंदर किसी तरह का कोई मतवेद नहीं है किसी तरह का कोई जो है दोफाड नहीं है बावजूद इसके जिस तरीके से पूरी उत्राखन की सरकार इस वक्त दिल्ली में है वो कहीं न कहीं सवाल जरूर खड़ा करता है इसके साथ ही मुक्ख मंतरी ट्रिवेंज सिंग रावत ने खुद स्विकार किया कि हाँ मुझे केंडरी नेतरत ने बुलाया है और मैं मिलने आया हूँ तो केंडरी नेतरत ने बुलाया है और मिलने आये हैं अपने आप में बेहत अहम हो जाता है कि आखिर ऐसी क्या वज़े है कि पूरी की पूरी सरकार इस वक्त दिली में हैं अब से कुछ देर में जो अभी तक का जो सिडियूल सामने आया है उसके मताबिक लगबक साड़े चा पूरर नहीं हुआ क्योंकि ग्रह मंत्री अभी बंगौल के दोरे से वापस नहीं लोटे और ऐसे में जैसे वापस लोटेंगे उसके बाद संभ होता है मुक्वंत्री की मुलाकात हो सके तो यह अपने आप में बेहती अहम है अब देखना होगा कि जिस तरीके से निशंक से मुलाकात करेंगे जैपी नड़ा बलकि इसके साथ ही महराष्टा के गवर्नर है बगत सिंग कोश्यारी उनके साथ भी जैपी नड़ा की मुलाकात हो सकती लेकिन यह अनौफिश्यल है उनके साथ मुलाकात होगी नहीं होगी क्योंकि गवर्नर है और ऐसे में जो जो है केंदरी नेतरूत मिल रहा है तो इसमें कई न की सवाल जरूर खड़े होते कि आखिर जुथ तरीके की जुद परवाद एंश्वतकियार उत्राखंद?". वे बेहादी अहम अब देखना यह होगा कि केंद्रे नेतरत में खास करके जेपी नड़ा के साथ मुलाकात के बाद किस तरीके की प्रत्क्रिया या किस तरह की स्थितियां बनती हैं बिलकुल ब्रिजेश काफी जादा महत्पूर्ण हो जाएगा कि इस मुलाकात में क्या कुछ निकल कर आएगा फिलाल बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस तमाम जानकारी के लिए तो बीजेश पी सांसाद आजय भाट और दुश्यंत गौतम से भी मुलाकात कर सकते हैं जेश पी नडडा थोड़ी देर में आपको बता दे कि जेश पी नडडा से त्रिवेंद्र सिंग रावत मुलाकात करने वाले हैं और वहीं उत्राखंड में मचेश सियासि घमसान के बीच अजय भाट का बड़ा बयान सामने आया है न्यूजवान इडिया से खास पाचीत में बोले है बीचेपी सांसाद अजय भाट उन्होंने ये कह दिया है कि लेत्रत परिवर्तन की बात में कोई सच्चाई नजर नहीं आती है अजय भाट का ना मैं कभी दावेदार था ना मेरा नाम दावेदारी में है तो ये साफ किया है अजय भाट ने उत्राखन में पार्टी पूरी तरीके से एक जुट है सरकार के चार साल पूरे होने पर कोर कमिटी की बैठक हुई थी तो इस बैठक को लेकर काफी सवाल खड़े किये जा रहे थे लेकिन आप उन्होंने साफ कर दिया है कि ये केवल जो सरकार के चार साल पूरे हुए थे उसी को लेकर ये बैठक की गई थी उत्राखंड की सियासत में इस वक्त घमासान मचा है केंद्री नेत्रित को फैसला करना है कि आखिर उत्राखंड में किस तरीके से सियासत चलेगी लेकिन इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए नहींताल से सांसत अजय भट जी है सर उत्राखंड में जिस तरीके का सियासी घमासान मचा है अखिर यह क्या है क्यों यह खेमे बंदी हो रही है मैं आप से पूशता हूं कि कहां घमासान मचा है कुछ भी नहीं मचा है सब यह प्रस्थन पोच रहे हैं उत्राखंड बिलकुल सामानी है भारती जंता पार्टी की गुवर्मेंट चल रही है कहीं कोई दिक्कत नहीं है मानी मुख्य मंत्री जी दिल्ली आये हैं केंद्री नित्यत्तों से मिलने के लिए सामानी प्रकरिया है एकका दुक्का मंत्री भी आगे होंगे सांत में आई जाते हैं आधे घंटे की फ्लाइट है यहां बहुत नजद केंद्रि ने लगता कुर्ण है पूर्य लिकान का जाते हैं कोई कोई सच्चाई मुझे तो नहीं दिखती है यह सब कपोल कल्पित बाते लगती है तो आज मुख्यमंत्री जी ने कहा कि केंद्री नित्रत्र ने बुलाया है मैं उन से मिलने आया हूँ जो उनका फैसला होगा वो देखा जाए है तो ठीक है केंद्री नित्रत्र से आना कोई बुरा थोड़ी है मुख्यमंत्री जी ने ठीक बयान दिया है हरीस रावत कहते हैं कि सब को आइस्थाई करने वाली सरकार या पार्टी अब खुद एक तरे से आइस्थाई हो गई है इस्थाई तो नहीं बचा उसमें अस्वंजस किस्थिती है वीजेपी के लिए रावत जी पहले अपनी पार्टी देखने अपना घर देखें जिनके घर सीशे के होते हैं वो घरों पर पत्थर नहीं मारा करते हैं मानी रावत जी की इधर से निकल रहे हैं उनके अध्यक जी उधर से निकल रहे हैं दोनों मिलते नहीं हैं कहीं पर भी वो कहीं सिलिंडर का ड्रामा कर रहे हैं कभी कोई कुछ करता है कंदे में रखकर वो एक साथ नहीं आते हैं तो इसलिए वह अपनी बात देखें हमारे वहां तो हिस्थायदत्यों है सई ठीक से चला है सब ठीक चला है क्या आपको लगता है कि पार्टी 2022 में इसी नेतरत के साँगे जाएगी जो है किसमें कहीं किया दिक्कत है जो नेतर तो है ुसे साथ तो आगे बढ़ेगी पार्टी दावेदारी हो के बहुत सारे नाम चलने हैं आप आप कभी नाम आप दावेदार कह दिया मैं तो मेरा नाम डाल दिया मैं ने कभी दावा किया आज तक जिंदगी भर नहीं किया मेरी पार्टी की कृपा बनी हुई है जो दायत्तु दिया तो दायत्तु को अच्छी तलों से निभाने की कोशिस की लेकिन आज मैं देख रहा था मेरा अगवार में आ रहा मेरा नाम टीबी में आ रहा क्यों भाई मैंने किस से कहा मैं कहीं गया या किसी से मिलने गया या मैं इसका दाविदार हूं कहा सरकार चल ली है एक माननी मुख्य मंत्री चला रहे हैं वहाँ पर तो ऐसी बात चलाना भी अच्छी बात नहीं है अब लेकिन हम कह भी नहीं सकते हैं कुछ अब आप से कहेंगे प्रेस से अभी पता नहीं आप क्या चला दोगे हम आप से भी कुछ नहीं कह सकते हैं सवाल इसली भी उठाए है क्योंकि आपकी कोर कमेटी के बैठक होती है केंदरी परवेचक भेजे जाते हैं अब पहले कभी केंदरी परवेचक नहीं थे वो रास्ती हमारे उपाध्यक से और हमारे वहां के प्रभारी जो रास्ती महामंत्री है दुस्यन कुमार जी और रमन सिंग जी वो आये थे दो पॉइंट पर 12, 13, 14 को हमारी प्रदेश कारिस समिती है जिसमें चिंतन बैठक भी है जिसमें पदाधिकारियों की बैठक भी है प्रदेश पदाधिकारियों की और इतना ही नहीं है यही बात नहीं है बलकि वहां पर हमारे रास्ती महामंत्री संगठन बियल संतोष जी आ रहे हैं तो वो एक अच्छी दिब्य और भव्यता बनी रहनी चीए उसका हमारा एजेंड़ा कैसे फिक्स होगा यह सारी चीज़े हैं तो और इसी तरह से हमारी इस सरकार को चार साल का समय पूरा हो रहा है अठारा मार्च को सरकार की उपलब्यों को जन जन तक गाउं गाउं गली गली महले महले बू थर से भी नीचे कैसे पहुचा सकते हैं इसकी भी प्लैनिंग दो ही बातों पर बात हुई उस दिन मानी रमंण सिंग जी के सामने और मानी प्रभारी जी के सामने अठारा अलीजवेल है उलीजवेल तो बिल्कुल ये थे अजैब भट जीama फा नमें साबता और पर कहा और उत्राखंड बीजेपी में सियासी हलचल अब तेज हो चुकी है, मुख्य मंत्री त्रिविंद्र सिंग रावर्त केंद्रिय नित्रत से मुलाकात करने के लिए दिल्ली पहुच चुके हैं और उत्राखंड में मचेश सियासी हल्चल पर उत्राखंड की शिक्षा मंतरी अर्विंद पांडे ने खास बातचीत की हमारे समबदा ता पियोष दिवारी ने देखे सब्सक्राइ Tit. भी और Central Agreement में भी एकी दल की राजनिती है एकी दल की फरकार है इसे नाति हमारे प्रदेश का डबलेबेंट जाता हो अच्छे काम हो जदा-जदा जादा जन्ता की उमीदे हैं उसको हम फुरा कर सके एक सालवाद चुनाओ होना है तो अपने प्रदेश के विकास के लिए मुक है नहीं दिल्ली आना स्वभाविक है बिधायक हो या मुख्यमंत्री हो लेकिन दो दो प्रविक्षक गए थे रमन सिंग गए थे दुस्यंत कुमर गौतम गए थे अब कहा जा रहा है कि उन को ने जो रिपोर्ट दी है आला कामान को इसी को लेकर सीम यहां पर आये हुए है कहीं ना कहीं आप जानते हैं कि कोड़ कमेटी की बैठक होती है उसे बैठक में हिस्सा लेने के लिए परदेश के परभारी हुए या और वहां कोई बरिष्ट नेता हुए यह सेंटर से जाते हैं का जा रहा है सर कि त्रिवेंट सिंग्रावट से कुछ बिधायक नाराज नजर आ रहा हैं ये भी कारण हो सकता है कि इस बार जो उथल-थल-बची है यह इसमें मैं आपको बता रहा हूं कि 70 में से 77 बिधायक भारतिय जन्ता पार्टी को वहां की जन्ता ने बना के दिया तो उनका सरवांगिर विकास उसे प्रदेश का उनके जन्ता की भावनाओं के उनको विकास करना इस सरकारी के नेतिक जिम्मेवारी है बहुत बड़ी जिम्मेवारी होती है उसी को हम लोग निभाने के लिए अकर जो मुख्यमंत्री अलग चले मंत्री अलग चले बिधायक अलग चले अधिकारी अलग चले तो इतना बढ़ा हम जो बहुमत हमको मिला है न हम उनकी जन्त भावनाओं को पुरा चोटे भाई कभी भी निखर पाएंगे जन्ब भावनाओं को पुरा करने के लिए हमको कहने कहीं एक होना पड़ेगा और आज उत्राखंड प्रदेश में मुख्यमंत्री समंत्री बिधायक अधिकारी हम सब लोग एक मन से काम कर रहे हैं विकास के लिए और उत्राखंड उत्राखंड की विष्टी में हरे छेत्रे में हम लोग उत्राखंड प्रदेश का एक बड़े मन के साथ और एक मन के साथ हम लोग काम कर रहे हैं कोई तोर पे क्या सीम त्रिवेंदर सिंग रावत के साथ हैं D Batman कोई चीज नहीं है ए यह हम अलग अलग नहीं है हम लोग एकी है बिल्कुल हम खुछ है हमारे सब मंतरी इस सब इयाक मारी अधिकारी साभ में एक जूट हैं üç उत्रों प्षट अurtिष्ट के भी कास के लिए हुए हमारे दिनों किसके चेहरे पर चुनाओ लिए ने हमारे इसक घरा हमारी यू कमल का फूल है का जर्वांगित के हैं मोडी हैं अमिसाजी है सब कर चाहिए हमारे दिनों में चुनाओं है और जो नाराजगी की खबरे आ रहे हैं वह कहीं नहीं है जैसा पेस किया जा रहा है न्यूजुन इंडिया के लिए प्यूस्ति वारी नहीं दिल्ली बरेली एरपोर्ट से शुरू हो गई है हवाई उडान सेबा पहले हवाई जह दिखाई है केंद्रिय मंत्री संतोष गंगवार और सांसद धनमेंद्र कश्यप बरेली पहुँचे विधायकों के साथ 72 यात्रियों को लेकर बरेली पहुचा पहला विमान उडायन मंत्री नंद गोपाल नंदी ने मौके पर अधिकारियों को नसीहत भी दी है तो विधाय इसकी प्रू मेंबर इसको बढ़ाने की पाइलेट और इंजिरियर सब महिला है तो मैं बढ़ाई देता हूं सब कामने देता हूं और आधरनी इस देश के प्रिभान मंत्री चाहिए नियमोदी जी के नेतित में उनकी कुपरती महाद्वकाशी है उजना सब उड़े सब निदो मंत्री चीने इस प्रदेश के कर्म योगी मुख्याले निदेश के हर मंडल मुख्टाले को प्रदेश की राजधानी देश की राजधानी और देश के और बड़े साहरों से जोडने की जो महिम चलाई है उसमें उत्तर प्रदेश आज-जयस मैंकणी है, मैं बढ़ा और खबर वारानसी से जहाँ पर सीम मा अदबुद्य योजना के तहत अब्यूद्य कोचिंग का उद्खाटन करने पहुंचे कमिश्णर अरदीपा कग्रवाल ने कोचिंग का उद्खाटन भी किया संत अतुलानंद विद्याले की डारेक्टर समेत स्यकडो चात्रिस दौरान योजना के तहत सभी चात्रों को निशुल्क का कोचिंग दी जाएगी तो बड़ा फैसला कि योजना के तहत सभी चात्रों को निशुल्क यानि मुफ्त में कोचिंग दी जाएगी IES और PCS जैसे प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए निशुल्क कोचिंग मुफ्त का उखातन किया जो किसी चीज से आप किसी पैसे से के अभाव में अपनी परिक्षा नहीं पास कर पा रहे हो उनके लिए वहत ही उचित यूजना है जो हमारे हाँ अभीदे योजना समाज कल्यार्ण से उतरप्रदेश विभाव द्वारा यहां पे लांच किया गया जेई और नीट की परिक्षाओं के लिए अभीदे कोचिंग सेंटर की मानिता जो हमारे हां मेली है इसके लिए मैं बहुत बहुत आभार करती हूँ यहां के सरकारी संस्थानों का और समाज कल्यार्ण दभात का हमारे मुख्य मंतरी उसी श्री योगी जी का कि जो भी बहुत ही अच्छे आभ्यर्थी हैं लेकिन आर्थिक अभाव की कारण या आरक्षन की विवश्टा के कारण ना तो पड़ पाते हैं ना विबढ़ पाते हैं मौका नहीं मिल पाता उनको अवसर देने के लिए जो योजना चलाई और योजना के लिए उन्होंने जो हमारी विद्याले को एक सायोग दिया कि आप केंद्र लीजिए और हमें पात् अब आप्ड़ 배eszन निकाला हैं अशके ए मनें टैस्ट या था और फिर काउंसलिंग हूए मेरी और अघर हमें अच्छ हमके यहाँ पर बुलाया गया है आज हमारी फॉर्स ट्लास थी और हमें मोला है कि क्ल से हमारी क्लस चलेगी आप खुष हूँ कि हमें भी मॉका मिला हे कि आपे पढ़ने का जो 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 लोग वीक थे एकनॉमिकली उन्हें भी एक अच्छे कंटेंट मिल रहे हैं पढ़ने के लिए आज जो अभीद्य यूजन प्रारम होई रहा इसके लिए मुख्यमंत्री यूगी जी को बहुत बहुत धन्यवार कि उन्हें ने हमारी मिद्याले को चुना हम लोग बहुत ही सौभा की शाली है कि हम अपने प्रदेश की उन बच्चों को यहां नीट जेई की परिक्षा दिलवा सकेंगे पढ़ाई करवा सकेंगे जिसके लिए वो दूर-दूर जाते रहे हैं और इसके लिए मुक्रमंत्री जी की जो पहल है वो उसके लिए हम लोग बहुत ही धन्यवा देते हैं आज का दिन बहुत ही सुन्दर दिन है क्योंकि आज जो यूपी सरकार की अभ्योदय योजना है उसका सेंटर वारनसी में यहां पे स्कूल में खुला गया है हम लोग के मंडला युक्त द्वारा श्रीदी पकागरवाल जी द्वारा और इसमें जो एक सामान या वर्ग के बालक और बालिकाये हैं वो लोग जरूर इंजीनरिंग की मेडिकल की परिक्षाओं के लिए वो जो मेरिटॉरियस बच्चे हैं इससे बहुत जादा उनको लाब होगा और इस तरह की योजनाओं के लिए मैं मानिय मुख्यमंत्री जी की बहुत बहुत उनको सारे लोगों की तरफ से उनका अभाद और इसे के साथ इस बुलेटिन में इतना ही नमस्कार